सुतुर मूर्ज आम तोर पर छोटे पोदे या पेडों की जडों की पत्ती भी छोटे कीडे और छोटे बड़े जानवरों का मास खाते हैं ये पक्षी सारवाहारी होते हैं इसलिए ये हर चीजे खा सकते हैं अलांकि इसके बावजूद भी इस पक्षी के बारे में कहा जाता है कि वे कंकड और पत्तर भी खाते हैं क्योंकि सुतुर मूर्ज ऐसा इसलिए करता है ताकि वे अपने पेट के अंदर मोजूद खानया पचा सकें सुतुर मूर्ज के मूँ में दात एक भी नहीं होते वे खाने को चबा नहीं सकते एसे में खाने को छोटे छोटे टुकरों में पीसने के लिए वे फुट छोटे छोटे कंकड पत्थर को निगर लेते हैं और फिर उनी की मदद से पेट के अंदर निगले हुए खाने को चबाने की कोशिस करते हैं